मंत्र चाप मिर्द्य को भी टाले हर संकट पल भर में हर टाले मंत्रों की शक्ति से अब गुंज उठेगा सारा संसार दुख दर्द पाप विनाश और अज्ञान के अंदकार को मिटाएगा मंत्रों का अखंड ग्यान अब ग्यान के परोधाने थाम मंत्रों की मशाल हाथ में ले लिया ब्रह्मान को उज्यारा करने का मुकाम मंत्र हिलिंग वो चमतकारी आध्यात्मिक चिक्तसा है जो हमारे मन मस्तिश को संसार के तमाम जंजटों और मुसीवतों से पार ले जाती है हमारे व्यक्तित को वो असी मुझाईन देती है जहां सिर्फ खोशियां ही खोशियां है मंत्र सिद्धी के बिना तो ब्रह्मास्त्र भी मिट्टी के धुल है मनुश की काया नश्वर है किन्तु मंत्र अजरमर है जीवन की कठिन पकडंडी पर हार मान चुके लोगों को असीन शांती की सौकात देने और उन्हें नई उज्जा का संचार का तमाम मुसीवतों को दूर करने की शक्ति विने के लिए एक ऐसी महान हस्ति मंत्र क्रांती राने का बिल्या उठाया है सत्य स्वरूप है जिनका प्रभाव आनंद जिनका सहच सुभाव आशु भाई रोब गुरुवल नहीं नम्हा सोरे की रोश्नी को तो फिर भी आपने कंज ज्यादा होते दिखा होगा लेकिन विश्य विख्याद आशु भाई गुरुजी एक ऐसी महान शक्षियत के रूप में जाने जाते हैं जिनका मानवता के उत्धान का उतेश ये कभी नहीं रुका निरंतर दिन और राद में ये आयामों को स्थापित करता जा रहा है के लिए हमारे साथ इस्टूडियो में आ चुके हैं आशु भाई गुरुजी सबसे पहले गुरुजी को परणाम करते हैं गुरुजी बहुत स्वागत है आपका खास कारकरम है तो दर्शक आज का जुका बहुत खास है क्योंकि हर दिन गुरुजी आपको बहुत सारी ज्य रोशन करेंगे देश का नाम रोशन करेंगे तो जाहिर सी बात है कि सब पर आपको नाज होगा कुछ ऐसी ही बात हर रोज गुरुजी आपको बताते हैं आपका मार्क दर्शन हर रोज करते हैं जिस तरह से कल गुरुजी ने बताया था कि सोना पहनने से आपकी जिन्दिग उस दोरान दैनव और दैतिय दोनों में जब युद छिड़ा हुआ था अमरत को लेकर उसी दोरान छीना जप्टी में अमरत की कुछ बूंदे जमीन पर गिर गई और यही बूंदे रत्न बन गई वैसे तो हिंदू मानेताओं के अगर बात की जाए तो 84 रत्न होते हैं लेकि हमने आपको बता दिया कि कैसे उत्पती हुई लेकिन रत्नों को पहनने से आपकी जिन्दगी किस तरह से बदल जाएगी वो आज हम गुरुजी से जानेंगे गुरुजी दोस्तो रत्न एक ऐसे चीज़ है जिस पर बहुत लोग विश्वास करते हैं बहुत लोग नहीं करते है रत्नों के बारे में ये कहना बहुत मुश्किल है कि कौन सा रत्न कितने का है लेकिन हाँ ये कहा जा सकता है कि रत्न इतने महंगे होते हैं जिसके कीमत लगाना हर किसी के बसकी नहीं है कहने को तो ये कहा गया है कि हीरे की परख जोहरी गाने क्या ये बात सत्य नहीं है लेकिन आज हम सबसे पहले एक छोटे से रत्न के चर्शा करते हैं जिसे सभी जानते हैं उस रत्न का नाम है मूती डोस्तों मूती के में आज बहुत सारे तरीके बदाऊंगा और सबसे पहले मैं आपको बता दू कि दुनिया में सबसे ज़्यादा खूबसूरत दुनिया में सबसे ज़्यादा सफीद और दुनिया में सबसे ज़्यादा ठंडा मूती है ठंडा गहों के हिसाब से यह नहीं कि बरफ की डली है किसे आप छूचूचू के देखें बोले गुर्जी ने बोला था ठंडा है तो ठंडा नहीं है मुति किसी भी अकार का हो सकता है लंबा आडा टीडा तिगोना तूटा खंडे कैसा भी छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा, बहुत महीन से महीन और बहुत बड़े से बड़ा सबसे बड़ी बात है कि मुति आपके जीवन में चंद्रमा के लिए काम में आता है चंद्रमा मुति का ये कहा जाए कि उसी के लिए पैचान जाता है और मुती आपके जीवन में बहुत सारे फाइदे करता है अब कोई यह कहने लगे कि मुती का फाइदे करेगा मुती के हाथ पैरे नहीं है क्योंकि सबसे पहले मैं यह बता दूँ कि मुती जिसके सबसे ज़्यादा वैलू कही गई है जिसे सबसे ज़्यादा अच्छा कहा गया है वो बसरे का कहा गया है बसरा अब नहीं है दोस्तो बसरा सोग गया बसरा एक तलाव के होता था बसरे में दुनिया का सबसे खूबसूरत और सबसे महगा मोती होता था कहा जाता है मोती समंदर में होता है सीप के अंदर होता है सीप में कीड़ा हो उसके मुँ में आसमान से गिरी होई पानी के बूंद गिर जाए बरसाथ की और वो कीड़ा उसे खाले और फिर वो मुटी प्राप्त होता है पैदा होता है मुटी में अगर आप उसे वोक्ष्णी में रखें तो उसमें हलका इंदरधनुश बनता हुआ दिखाई देता है मोती की सबसे बड़े बात है कि दुनिया में वैसे तो बहुत सारे रतन है लेकिन जो जुबान पर चड़े वो सबसे बढ़िया रतन है अगर आपका चंदरमा ठीक नहीं चल रहा है आपको सर्दी ज़्यादा लगती है ये आपकी बोड़ी के संसर खराब है ठंड में ठंड ज़्यादा, गर्मी में गर्मी ज़्यादा, घबराट ज़्यादा बस फिर समय लोग कि आपको मोती के आफशकता है मोती आपको भुजन के आधार से पहनना चाहिए मोती केल्शियम होता है, अड़ी के तरह होता है बहुत से लोग नकली मोती का कारूबार बिगड़ते हैं केल्शियम से मोती को बनाते हैं और उसका कोई यूज नहीं होता है इसलिए आपको सर्टिफाइट रतन ही धारन करने चाहिए अनिता बेकार करतन आपकी जिंदगी में खुशियों की जगा गम को रख देगा अब यह कहा जाता है कि आपके जिवन में वेल्यू की स्चेश की है हमें तो यह कहूँगा मोती के है कहा जाता है कि भई ऐसा कौन सा तुने काम किया है कौन से मोती दान के ये हैं कितना बड़ा आदमी है सच बात है अगर किसे शुब मुहरत में शुब लगन में आप मोती दान करते हैं पानी में जहां से मोती आता है वही पर अगर आप उसको दान करते हैं बहेते में पानी में और वो मोती किछे को प्राप्त होता है, इसको पहनता है, पहनेगा वो मोती, उन्हें आपको लगेगा, भई वा, कमाल की बात है, मोती की बात कहें, तो एक बात तो सबसे बड़ी है, जिस वेक्ति के पास घर में मोती है, शेहत के अंदर, अदर वो वेक्ति मोती को रखता है, एक चांदी के डिबिया में तो कहा जाता है कि उसके गर में हमेशा बरकत रहती है बरकत फिर उसके घर से कभी जाती नहीं है और अगर मोती, काफी सारे मोती चावल के साथ और किसी भी जिगा के परशाद के साथ फूल वगरा के साथ रख के उसे सफेद कपड़े में बांद के अपने धर के तेजोरी में रखें तब भी ये कहा जाता है कि आपके घर में हमेशा बरकत रहेगे सुख शानते रहेगे सुखों का अच्छा तालमेर रहेगा मुति में एक बात और है दोस्तो अगर मुति गले में पहना जाए तो बिमारी में काम आता है क्या बिमारी हो सकते हैं चमड़ी का रूप चेरे पर निशान बढ़ जाना मात्वी पे जज़ा सिल्वट आ जाना नजला या जुकाम हो जाना गले के रूप हो जाना चेस्ट में बार बार इंट्टेक्शन होना सांस के साथ आवाज आना रात के समय में कराटे लेना बाल जल्दी उम्र से पहले सफेद हो जाना सिर में खुशकी अफ्यास का हो जाना सिर में लेक या जूका हो जाना आपके गर्दन में सर्वाइकल का हो जाना हडियों में दर्द होना लकूरिय की बिमारी होना नाखून की बिमारी होना और ऐसी बहुत सारी बिमारिया हैं जिन में मुती आपके लिए अत्यधिक सूटेबल है अगर आप मुती पहनते हैं तो आपको कोई भी दवा लगनी स्टार्ट हो जाएगी फिर आपको मेडिशन सूट करने लगेगी नहीं तो आप इलाज कराते रहें करा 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 के ठक जाएंगे और बाद में कहेंगे कियार मैं ठीक नहीं हो रहा हूँ मेरी तबियत ठीक नहीं हो रही है मैं बड़ा परिशान हूँ मैं क्या करूँ एक बात तो हो रहा है दोस्तों जीवन में मोते एक ऐसी चीज है जो जमीन पे डाले तो उचलता है बागे कोई रतन जो है खंडित हो सकता है ज़्यादा जंप नहीं लेता है जबकि वो अंदर से स्वलिट भी होता है लेकिन फिर भी उसमें जंप लेने की ताकत होते है अच्छा मोते अगर आप घीज दे चानबूर के साथ तो उसके चमक दोगनी हो जाती है उसमें चमक की शाइन बहुत ज़्यादा हो जाती है आपके जिवन में तो मोती की एक कहानी हो रहे है कहा जाता है किसे को मोती दान करने से दुख और दर्द मिटते है अगर आपको बहुत तकलीफे हैं मांसिक रोख से परिशान हैं डेपरिशन का सिकार रहते हैं या कोई काम है बार बार खराब होता है आप किसे प्रिये जन को जिसे आप प्यार करते हैं चाहे ममी है चाहे पापा है चाहे भाईया है चाहे तो आपकी प्रियमिका है आप उन्हें मोती कोई चीज मोती कासेट मोती के कान की या कुछ पी पहनाए और फिर आप देखेंगे कि आपका सब कुछ परमात्मने सुन लिया है एक बात और है दोस्तों मोति एक ऐसे चीज है जिसके बारे में जितना बूला जय कम है कहने को तो यह भी कहते हैं अगर मोति को मंगल की भश्म के साथ या शुकर की भश्म के साथ घर में रख जाए तो बच्चे जरूर विदवान होते हैं उनके बच्चे काम्याब ज़रूर होते हैं कहने को तो यह भी कहते हैं बरसाथ के साथ, बरसाथ के पानी के साथ और चमेली के इतर के साथ मोती को रखने से घर में हमेशा कपड़ों का वाहन का सुख रहता है इसमें किसे भी परकार के सुख को किसे के नजर नहीं लगती है आप जानते हैं दोस्तों मोती में एक विशेस बात और है जब आप मोती में छेद करा के उसे गले में धान करते हैं तो मोती के वैल्यू कम हो जाते हैं मोली मोती वैसा मोती नहीं रहता जो मारकेट को अच्छा समझे मारकेट में से दिमाग रहे मोती के एक बात और बताँ गा जोस्तू कहा गया है कि जिन के पास मोती होता है उनके घर में मानसे स्थोगा नहीं होता है पहले तो वो हमेशा उस चीज़ के लिए तरिशात पर तरसते हैं, परिशान होते हैं, मिल जाने पर उस चीज का विरूद करते हैं, यह चीज बेकार है, मुझे ऐसे नहीं लेनी, मुझे वहाँ यह नहीं जाना, मुझे ऐसा नहीं करना, और जाने क्या-क्या सूचते रहते हैं, एक बात दोर है, मुटि आपके जीवन में जनव पत्री में लगनेश में चंद्रमा बेठा है तो किसी से बिना कुछ पूछे आप मुती धार्न किजिए और जितना अच्छे से अच्छा मिले जितना बड़े से बड़ा मिले अतना मुते ही अपने हाथ के अनामी का उंगली में धारन करें चांदी में जड़वा कर पहन सकते हैं आप जानते हैं अगर ऐसी स्टिटी में मुती बैठा हो तो भर में सुख और दंधानी बढ़ता है कहते हैं जिसके घर में सुख बढ़ने शुरू हो जाते हैं कहते हैं जाइमारते बनते हैं आपकी तरक्य होते हैं आपको कैसे पता लगेगा कि आपकी तरक्य हो रहे हैं सबसे पहले पडोसियों को तकलीफ होने शुरू हो जाएगे जलन होने लेगे कि गुस्सा करने लेगेंगे कि गाड़ी उदर कर ले इदर कर ले गल्प में से कूड़ा आता है घर के बार गीला कर देते हो फुलाना आप समय लो कि आपकी तरक्की हो रही है और आपके पडोसियों आपसे जल रहे हैं लेकिन इस जलन का भी एक इसा इलाज है आप एक ऐसा लोकेट बनवाय है जिसमें पांच मूती लगे हूँ अपनी गले में पहने आप देखेगे आपके पडोसियों शान्त हो गए हैं आप कि आप में लड़ाई जैसे कोई बात नहीं रही, सामते के सभाव के मस्त रहने वाले और अच्छी सोचने वाले वेक्ती हैं. एक बात और बताऊंगा दोस्तों, अगर आप मोती को काले जिनके डिप्या में रखते हैं, और उसमें दो लोंग रखते हैं, और जिस मकसद चे रखते हैं, वो मकसद आपका बहुत जल्दी पूरा होने का योग बनता है. मकसद तक ही पूरा होता है दोस्तों, जब आप मकसद के लिए जीना चाहते हैं, यदि आप सोचेंगे नहीं कि मुझे ये चीज़ बननी है, ये चीज़ करना है, तब मकसद क्या कर लेगा, क्या होगा उस बात का, जिसे आप सब कहते हैं कि यार ये बात तो मैंने सोचे नह मेरा तो ये काम हुआ नहीं, आज के समझ संचार में दो बात बहुत जरूरे हैं, सबसे बड़ी बात तो ये हैं, कि अगर आप अपनी बच्चे के गले में मूती डालते हैं, वैसे उल्टी बात हैं दोस्तों, कहते हैं बलैक स्टार जो काले नंका पत्तर होता है, नजर को कीछता है, लेकर यहां कर रूल्टी बात है कि अगर आप मोती अपने बच्चे के गले में पहन पेनाते हैं, तो आप देखते हैं कि आपका बच्चा सुष्ष्थ है, निरोग काया है, और उसकी मन में झछल है, कहते हैं जब किसी के मन में झछल होता है, तो वह हर चीज को आप मेरे से बुरा चाहते हैं आप मेरे घर में देखिए जब काना फुसी होने लगे तो ये समझ लो कि घर में कुछ ना कुछ गरबर है जब काना फुसी आपके कान में इदर दर के बाते होते हैं वो बातें सदा ही नुक्सान से भरी होते हैं मैं तो ये भी कहूंगा कि नुकसान जब किसी के साथ होने लगते हैं बार बार होने लगते हैं तो विक्री अपने आप में अपने मान से कोर में बहुत परिशान होते हैं उनका दिल और दिमाग बहुत एंचन में होता है वो तो हमेशा ये सूचते हैं कि अब करूं तो क्या करूं अब जाओं तो कहा जाओं अब कैसे जियूं और क्या करूं एक बात है दोस्तों अगर मुति को चांदी के चेन में चांदी में पिरुआ के आप उसे 66 दानों से उपर माला पहनते हैं और अपने घर में नंगे पाऊ लेते हैं तो आपका जीवन हमेशा ठीक रहेगा आपके जीवन में कोई भी समझ्या या परिचानी आए तो आपको ऐसे लगेगा कि जिसे हाँ वास्तव में हमने इसके रक्षा किये है रक्षा तो की है दोस्तों क्योंकि जीवन में क्या है कामियाब वेक्ते ही अपने जीवन की सबसे बड़ी बात है जो लोग कामियाब नहीं है वो आज तक भी जिन्दगी को ढूंड रहे हैं कि मेरी जिन्दगी कहा है कैसी है, क्या करूँ, कैसे करूँ बार बार सवाल करते हैं जन्दकी में यही है, आप कुछ करने के इक्षा रखो, मैंने कहा था, जब करने के इक्षा रखोगे, तो वो कॉन्फिडेंस भी आपके उपर सवार हो जाएगा, वो भी आपके बारे में सोचेगा कि क्या कह रही है, आपका तो जीवन बहुत स्वलल है, आपके जीवन में ज क्योंकि उपाय करना दू है उनके लिए फिर बेकार जीसी बात है क्योंकि कहा जाता है जब जब किसी में शर्दा के भाव न रही है तब तब उसने सभी चिजों का फल पाया है और सभी चिजों के फल में एक बात मैं आप को बिदा दू कि आपका जीवन कितना भी खराब हो पर जिवन ऐसा खराब नहीं है जिसके बारे में चर्चा कि जाए जिवन खराब ऐसा है जिसके बारे में हम सूचते तो सब हैं लेकर हमारे सूच हमारे जिवन के उस पॉ जुझा करते हैं कि सच में आने हमारे जीवण में वो सब चीजें बराबर तोर पर आती रहती हैं. जीवण में तो एक बात और है कि मोती अगर कलाई पपाण जाये , ड्रस्लेट की जगाऊ पर पेहना जाये तो कहा जाता है कि मोती मानशिक सुक दिखाता है और ऐसे बिखे कि दाटों के रक्षा करता है कहते हैं जिन मेलाओं को जूरों की प्राब्लम होते है वो हल्दी के मौला और मोती सासाथ मेंने तो कहा जाता है कि उनको बाय ज consuming जड़ से समात होने का योग बन जाता है मैंने ही वो दवाई लिए या न ले लेकिन दवाई लिना बहुत ज़रूरी होता है दवा लेने से दोस्तों क्या होता है कि हमारे मन में एक confidence रहता है कि मैंने दवा खाई है वो फाईदा करें ना करें तो बात का मिटर है क्योंकि मैंने बहुत से लोग देखे दवा खाते खाते मिट्ट्यों को फिराप्स हो जाते है मैंने बहुत से लोग देखे जो दवा लेने बड़ी शौक से जाते हैं पर उठा के रखते हैं उसे खाने के जहमत नहीं करते हैं आपके जिवन में तो एक मोती की बात और है अगर आज कल देखा होगा तो फैशन के इस दोर में महिलाओं के दुपटे पे भी मोती लगे होते हैं आपने कभी सोचा कि वो क्यों लगे होते हैं चाहें वो मोती कैसाई भी है अगर वो मुती अटेफिसल है तो इसका मतलब है कि मैं आपके जीवन में आच्छाई को आप तक नहीं पुचान पाया क्योंकि अच्छाईगां जो है वो हमेशा आपके साथ रेते हैं और आपके साथ रेहकर हमेशा तरक्य की बात करते हैं जैसे कहते हैं न कोई आदमी कहता है कि अरे तुम तो एक दिन में ठख गए मैं तो पचास साल से काम कर रहा हूं मेरे जीवन में तो ऐसे हुआ नहीं सुलाने के जीवन में ऐसे हो गया तो यह सब बाते जो हैं बेकार की बाते हैं और बेकार की बाते जो हैं वो हमेश जिमाग हमेशा इस तरह काम करें, जैसे लोग कहते हैं कि यार ज़ा नहीं आया, क्योंकि जब तक आपके जीवन में किसे चीज का अलंद नहीं आएगा, आप जीवन के पड़ते यूई उदास होते वे जीवन के पड़ते यूई परिशान होते वे और जीवन के यूई आप जीवन के ऐसी इस तरह के पाबलम में आ जाएंगे कि आपको लगेगा कि पता ने मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ मैंने तो ऐसा कभी किया नहीं मेरे जिन्दगी में इन्हों में पाउं रखवाया है मेरे जिन्दगी में इन्होंने मेरे जिन्दगी के हिस्से को कुछ करवाया है वो क्या है? वो मोती है मोती दोस्तों बहुत कलर के होते है पिंक मोती, काला मोती लाल मोती, नीला मोती, हरा मोती, सफेद मोती, बहुत तरह की मोती होते हैं और हर तरह का मोती आपके जीवन में डिफरेंट काम करता है इस तरह से कहीं बार तो आप यह समझ नहीं पाते हैं कि मोती आपके जीवन में आपकी मुनों कामनाओं को पूरा करता है जब तक मोती आपके जीवन में है आपके जीवन की तरक्यां बनाता चला जाता है कई बार तो आपको ऐसा लगेगा जैसे हम भी अपने गुर्जी के साबने पत्ने हो गए हैं मोटे हो गए हैं लंबे हो गए हैं दूबले हो गए हैं छोटा था बड़ा हो गया हो आपको कैसा लगता है सच बात है लेकिन राज की डेट में काम्यावी का जो हासिया है वो रक्षा के हासिय से बड़ा हो गया है और कहते हैं जब इस तरह बड़ा हो जाए तो उस आदमी ने अपने जीवन में कोई इसा काप नहीं किया जिसके लि है जब आप बहुत अधिक मेहनस करते हैं तो अब लोग डर जाते हैं कि पता नहीं क्यों इतनी मेहनस कर रहा है जब आप बिल्कुल मेहनस नहीं करते हैं तो भी लोग डर जाते हैं कि खाली बेटा है कोई काम नहीं कर रहा है आप जिन्दगे को खुशियों के दोर तरीके म मिलाओ, फिर आप देखो कि आपकी जंदगी में किसी भी परकार का कोई दुल भागे नहीं है, आपका तो सिर्फ और सिर्फ भागे है, और आपके भागे में वो चीजें हमेशा से आपको प्राप्त रहेंगे, जिन चीजों के बारे में आप हमेशा सोचते रहते हैं, कि चलो आप नमबर आएगा, कहने की बात नहीं है, हम लोग बोदी नहीं है, लेकिन हाँ यह है, कि आपके जीवन में जो मोती है, वो मोती ही काम आना है, और मोती आपके पास जरूर होना चाहिए, मोती तो लोग कुर्टे के बटन में भी लगाते हैं, मोती तो लोग बटन के जग में पहना जाता है और मोती तो एक ऐसे चेज है जो आपके घर में अगर आप मोती अपने घर में शुद्ध मन भाव से किसी सफेद कपड़े में रखके और इसके बीच में गंदा जलका छीटा मार के अपने घर में रखते हैं तो आपका मोती आपको बुरे सोपन से दूर आपके जिवन में कैसे है जैसे परमात्मा का वर्दान अभी आपने सुना होगा कि मोती अमरत की जो चीटे हैं उनमें से मेरे को लगता है कि सबसे पहली चीट या सबसे खूबसूरत चीट वो मोती वाली होगी क्योंकि नव रतनों में रतनों का हमेशा नाम रहा है नव रतन नव घरों को शमन करने के लिए हैं और आपके शरीर के अंदर जाने के मार्ग भी नो हैं कभे आपने गिने हैं नो मार्ग हैं नो रतन हैं जो असली में हैं और सबसे बड़ी बात है, जो नो ग्रे हैं, वो भी अपने आप में बहुत पावर रखते हैं, आपको हर चीज को नो केंग से जुड़ा गया है, नो हमारी मा हैं, और मा जो हैं, वो भी अपने आप में कैसी चीज हैं, कैसी शक्ति हैं, जहां से हर चीज आपको प्राप्त होत कि जहां से हर चीज हम आपके लिए कहते हैं, कि देखो, ये चीजें सब आपके लिए हैं, तो मुती आप जुरूर पहनें दोस्तों, मुती पहनना आपके लिए शुब है, लाब दायक है, मुती घर में रखना बहुत शुब है, और सबसे बड़ी बात है कि मुती दान करना भ तो आपके सी बड़ी दुविधा में तो आप मोती का दान करें और फिर देखें सब कुछ अच्छा ही अच्छा है जरुरी नहीं है कि वो आप को सही मोती दे तो सही मोती जो है उसकी पहचान भी यहाँ पर गुरुजी ने बता दी है मोती को आप अंधेरे में ले जाएं और जब मोती को आप अंधेरे में ले जाएंगे तो उसमें आपको इंद्रिधनुष बना हुआ नजर आएगा तो वो ही आपका सच्चा मोती होगा गूरुची आप आये इतनी सारी ज्यान की बाते आपने दीद दर्शकों को बताई हैं इसके साथ ही जो दर्शक है उनकी समस्य का समाधान किया इसके आपको पहुत शुक्राई है दर्द की कमी नहीं है जब दर्द के कमी दुनिया में नहीं है तो दवा क्यों नहीं हो और हमारे पास है हर दर्द की दवा गोबी ऐसी जो आप कहीं सोच भी नहीं सकते कि ऐसा क्या हो सकता है आज हम आपको दोस्तों एक चीज दिखाते हैं ये ऐसी धूप है जिसके द्वारा आप अपने जीवन की सारी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं आशु भाई गुरु जी द्वारा जनकल्यान हेतु धूप में कई चमतकारी और अतिविशिष्ट सामगरी समाहित हैं जो दुकान, घर, मंदर, ओफिस, पैक्टरी या गोदाम में इस्तिमाल करने पर आपके भाग्ये को सुधार सकते हैं आशु भाई गुरु जी द्वारा जनकल्यान हेतु धूप घर बैठे मंगवाने के लिए संपर्क करें 011-46-41414141 पर